अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कीजिए और अगर आप लोग नए है तो प्लीज आगया आने वाले वीडियो से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए जैसा कि आप लोग जानते हैं माकशीश का पवित्र महीना चल रहा है और आज अमावत से अतिती है तो इसके आज मैं कुछ उपाई बताने जारी हूँ जो मैं करती हूँ और मेरे जीवन में बहुत बहुत बदलावाया है जैसा कि आप लोग देखने हैं एक प्लेट में मैंन साथ में घी है चोटा डबा आए घी का मैं ले लेती हूँ वह वैसे अब थोक की दुकान में 30 रुपे का मिलता है और आप रेटेल शॉप में जाएंगे तो यह 80 रुपे का गोवरदन का देशी घी मिलता है वैसे अब अमूल के भी सैशे आने लगे हैं यहां देखे दूस इसकाल में मैं इंदियों को जला लूँगी और यह जो मैंने दूसी प्लेट में रखा है आलू, टमाटर, घी, पैसे, मिठाई, वस्त्र, आटा, यह सब मैं मिंस के मतलब चारो तरफ जल छड़क के हम संकल्प लेके और मेरे हजबेंड या कोई भी मेल मेंबर इसको छू ल जला के दूसरे दिन जब यह जल जाते हैं मतलब प्रतिपदा वालितिती में हम इनको टेरिस पर डालाते हैं, चिडिया इन सब दानों को खा लेती हैं और हमारे घर की सारी नकरातमक्ता बाहर चली जाती है, इस तरह से हम दोग दान भी कर देते हैं, दीब दान इसे ही कहते हैं, और साथ में आपको बेल पत्र के नीचे और तुलसी के नीचे पीपल के नीचे भी जरूर दिया जलाना चाहिए, साथ में मावस्या वालितिती को बेल पत्र तुलसी ना तोड़ें, यह बिलकुल निशेद है दोस्तों, और साथ में मैं करती हूँ शाम को कंडे का उप तब मैं इसको गैस से उतारूंगी अब ये मेरे पास साथ चीजें रखे हुई हैं इन सातों को जब कंडा मेरा बिल्कुल गरम हो जाएगा मैं मिट्टी के पात्र में उसको रख लूँगी उतारके और इन साथ चीजों को कंडे के उपर रख के जलाऊंगी तो ये चीजें क् तुकडे लोबान और गूगल इन में से कुछ चीजें मिसिंग भी हो सकते हैं जैसे अगर आपके अचंदन के टुकडे नहीं है ये मैं अडिशनल डालती हूँ या लोबान नहीं है गूगल नहीं है तब भी आप सिर देशीगी और कपूर भी मिला के जला सकते हैं ये अगनी जब शांत हो जाएगी इसका धुआ निकलने लगेगा तब मैं ऐसे इसको सारे घर में क्लॉकवाइज गुमाऊंगी हर घर में ये धुआ दिखाऊंगी इससे मेरे घर की सारी नेगेटिव एनरजी अमावस्य अतिति के दिन निकल जाएगी और फिक घर के बहार आके इसको कर में मिट्टी के बरतन को रख दूँगी इससे मेरी घर की सारी नेगेटिव एनरजी बहार चली जाएगी दोस्तों ये बहुत ही अच्छा उपाय है जिससे मेरे जीवन में बहुत बदलावाया है तो ये गाय का कंडे का उपाय आप लोग जरूर करिएगा और पित्रों के नाम का दान हर अमावस्य अतिति को करना चाहिए जिसमें कि अपाटा, घी या जितना भी पैसा जो भी कुछ निकाल सकें सफेज चीजे ज़्यादा उनको निकाले की कोशिश कीजिए अगर पसंद आया है तो प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए बाई बाई, थैंक यू